हेलो वीवर्स, वेलकम बेक टू माई चैनल हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है पलाजो के ट्रेंडे डिजाइन्स और उनके नाम क्योंकि फेशन में अपडेट रहने के लिए नाम का पता होना जरूरी है तो चलिए फिर बीना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं इस टाइब के पलाजो को फॉर्मल पलाजो कहा जाता है इस टाइब के पलाजो को बेल्ड पलाजो कहा जाता है इस टाइब के पलाजो को लेयर्ड पलाजो कहा जाता है इस टाइब के पलाजो को धोती पलाजो कहा जाता है इस टाइब के पलाजो को रैप पलाजो कहा जाता है इस टाइब के पलाजो को पोकेट पलाजो बोला जाता है इस टाइब के प्लाजो को डेनिम प्लाजो कहा जाता है इस टाइब के प्लाजो को इसकट लुक प्लाजो कहते है इस डिसाइब के प्लाजो को टेसल प्लाजो कहा जाता है इस टाइब के प्लाजो को टाइड प्लाजो बोला जाता है इस तरह के प्लाजो को स्लेटिड प्लाजो बोलते है इस तरह के पलाजो को इस्ट्रेट पलाजो बोलते हैं इस टाइब के पलाजो को टाइसाइड पलाजो कहा जाता है इस टाइब के पलाजो को कुलेट पलाजो बोला जाता है इस टाइब के पलाजो को फोल्ड ओवर पलाजो कहा जाता है ऐसे डिजाइन वाले पलाजो को डबल लेयर पलाजो बोलते है इस तरह के पलाजो को फलर्ड पलाजो बोला जाता है इस ताइब के पलाजो को बूट कट पलाजो काहा जाता है इस ताइब के पलाजो को बॉलडर पलाजो बोलते हैं इस तरह के पलाजो को साइट स्लिट पलाजो कहा जाता है इस तरह के पलाजो को हाई स्लिट पलाजो बोलते हैं इस तरह के पलाजो को पलेटिड पलाजो बोला जाता है इस तरह के डिजाइन वाले पलाजो को टक पलाजो कहा जाता है इस तरह के पलाजो को रेफ फरन्ट पलाजो बोला जाता है तो गाइस वीडियो कैसी लगी यह आप कमेंड करके हमें जरूर बताएं और वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें झाल